हलो दोस्तों कैसे हो आप आपको तो पता ही है कि हर बैंक के साथ आप आधर कार्ट को लिंक कर वाना मेनिटर ही है नहीं तो आपका बैंक एकाउंट बंद भी हो सकता है लेकिन बहुत सारे यूजर के पास टाइम नहीं रहता बैंक में जाने के लिए क्योंकि किसी का काम रहता 31 December लेकिन ये डेट साहथ बढ़ भी जाएगा लेकिन फिर भी आप जिन्रा जल्दी हो सकत कर लिजी आपका बैंक आकाउंट के साथ आधरकार्ट का लिंक ओके तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं हलो दोस्तों मैं हूँ देव टेक्निकल देव यूटूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है देखिए अगर आपका एजबिया वे बैंक है तो आप दो तरह से अपना बैंक के साथ आधरकार्ट का लिंक कर सकते हैं पहला है ओनलाइन बैंकिंग ओनलाइन बैंकिंग की से भी आप कर सकते हैं तो चलिए मैं आपको यहां पर पहले ऑनलाइन जो होता है इस अपको दिखाता हूं कैसे आप आधरकार्ट के साथ लिंक कर पाएंगे ओके तो पहले आप एजबिया एनिवार बैंक एप्लिकेशन में लॉगिन हो जाईए तो यहां पर देख सकते हैं त Hug पहले डालना होगा पहले रिवेनर करनना होगा तो ही नपर काट डान लेके के बाद आपको यहां पर सब्मिंट में क्लिक कर देना होगा सब्मिंट में क्लिक कर देने के बाद आपको एक OTP भेजा जाएगा आपके रिजिस्टर मोबाइल नमबर में तो उस OTP को यहां पर डाल दीजिए देन सब्मिट कर दीजिए बस आपका काम हो जाएगा आपके पा करना होगा मैसेजिंग में जाए यह दिन यहाप एकुरेड मैसेज दिन आपको टाइप करना पड़ेगा क्याप्स में यू आई डी दें स्पेस देकर यहापको अपना 12 डिजिट आधार नमबर यहाप डालना होगा तो यहाप मैं एक्सेस काड़ देता हूं लेकिन यहाप देखिए अगर आपका मोड में दो सिंग करना होगा लेकिन सेंड करने से पहले यहाप देखिए अगर आपका मोड में दो सीम करें तो आपको चीस नमबर के साथ आपका बैंक अकॉंट रिजिस्टर है उसी नमबर से आपको मैसेज सेंड करना पड़ेगा यहाँ पर दीके दो अपसन है इसके उपर में टैप करता हूँ है आपके जीओ फोर्ट जी दिखा रहा है यहाँ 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 य से साथ करना पड़ेगा उसके लिए आको अपको आपको आपको जनाए पड़ेगा मुबायल नंबर रेश्टर करने के बाद ही आप यह कारता काउच सीम करने के लिए मेंनेlem को सब्सक्राइब करना मढद् SCH के लिए बाबाई जाहिन बने माटराम